दोस्तों, records प्लेयर के बारे में तो आप सबने सुना ही होगा, जिसमें एक ब्लैक कलर की बड़ी सी डिस्क होती थी जिसको एक बॉक्स के ऊपर घुमाने से म्यूजिक प्ले होता था। पर क्या आप जानते हैं कि आखिर ये काम कैसे करता था? तो देखते रहिए इस वीडियो को, क्योंकि आज मैं आपसे इसी के बारे में बात करने वाला हूं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम मोहित, आप देख रहे हैं tech Nandan. Let's start. दोस्तों, records प्लेयर जिसको gramophone, phonograph जैसे नामों से भी जाना जाता है, इसको सबसे पहले 1857 में Leon Scott द्वारा इन्वेंट किया गया था। Records प्लेयर के तीन पार्ट्स होते हैं, एक निडल जिसको स्टाइलस कहते हैं, दूसरा कार्ट्रिज और तीसरा records, जो एक घूमती हुई ब्लैक डिस्क होती है जिसके ऊपर निडल रखने पर म्यूजिक प्ले होता है। दरअसल वो ब्लैक डिस्क म्यूजिक रिकॉर्ड होता है जो vinyl यानी कि पीवीसी प्लास्टिक से बना होता है, जिस पर स्पाइरल शेप में जिगजैग ग्रुप के रूप में म्यूजिक स्टोर्ड होता है। और जब निडल यानी कि स्टाइलस उस जिगजैग से होकर गुजरती है तब वाइब्रेशन पैदा होता है। उसके बाद ये वाइब्रेशन निडल से जुड़े कार्ट्रिज में चली जाती है। कार्ट्रिज में एक लेफ्ट कॉइल होता है और एक राइट कॉइल, जिसके बीच में निडल से जुड़े एक मैग्नेट होती है। और जब ये मैग्नेट निडल के साथ वाइब्रेट करती है तब इन कॉइल्स में इलेक्ट्रिकल सिग्नल पैदा होता है। इसमें जिस कॉइल की तरफ मैग्नेट अधिक वाइब्रेट करता है, जैसे लेफ्ट कॉइल, तब उसके द्वारा पैदा किया गया सिग्नल Audio का लेफ्ट चैनल होगा और राइट कॉइल के लिए Audio का राइट चैनल। इसके बाद ये इलेक्ट्रिकल सिग्नल एम्पलीफायर द्वारा एम्पलीफाइड किए जाते हैं और फाइनल स्टेप में इन सिग्नल्स को उनके चैनल के हिसाब से स्पीकर तक भेज दिया जाता है। दोस्तों, बस फिलहाल के लिए इतना इस वीडियो में। अगर आपको यह वीडियो पसंद आती है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड के साथ और हमारे चैनल को Subscribe करना ना भूलें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Good bye.